डियर स्टूडेंट्स, मैं Ajit Kumar, faculty of English language, आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हमारा noun का ये थर्ड लेक्चर है। Today it is my third lecture of noun. इसके पहले के noun के दो लेक्चर्स में हम लोगों ने on the basis of caste noun के जो फाइव टाइप्स होते हैं उनको डिटेल में पढ़ा और उन टाइप्स पे बेस्ड वो जो कॉन्सेप्ट हैं जो आपके SSC में बार-बार पूछे जाते हैं, लेकिन हम में से शायद ही कुछ लोगों को पता होता है, ऐसे उन सारे कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने सीखा। उन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके SSC प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस को भी हम लोगों ने सॉल्व किया। तो आज noun के अपने इस थर्ड लेक्चर में हम लोग क्या कुछ सीखने जा रहे हैं, आइए सबसे पहले हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। तो आज के अपने इस क्लास में हम लोग सीखेंगे on the basis of counting noun के कितने टाइप्स होते हैं, on the basis of formation noun के कितने टाइप्स होते हैं, on the basis of number noun के कितने टाइप्स होते हैं। और नंबर सुनते ही आपको बचपन वाली बात याद आ गई होगी। नंबर में हम लोग क्या पढ़ते हैं भाई, तो सिंगुलर एंड प्लूरल पढ़ते हैं। और आप याद कीजिए, ध्यान दीजिए या नोटिस करने का प्रयास कीजिए, आपने जहाँ कहीं भी जिस किसी भी तरीके से नंबर को पढ़ा है, ठीक है, इंग्लिश ग्रामर में, तो आप ध्यान दीजिए जहाँ कहीं भी जो कोई भी हम लोगों को रूल पढ़ने को मिलता है कि इस तरीके से इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं, ठीक है, उसके नीचे उसके एग्जाम्पल्स मिलते थे और एग्जाम्पल्स के नीचे आपको तुरंत वहीं पे कुछ एक्सेप्शंस दिखने को मिलते थे। तो हम लोग अपने इस क्लास में देखेंगे कि हम लोगों के पास कोई भी एक्सेप्शन नहीं है और आपके किसी भी बुक में जो आपको एक्सेप्शन के तौर पे लिखा हुआ मिलता है या आपने और किसी सोर्स से सीखा हो, पढ़ा हो, समझा हो, तो वहाँ जो आपको एक्सेप्शन दिखाई पड़ता है उन सारी चीज़ों को हम लोग बिना एक्सेप्शन के लॉजिकल तरीके से सीखेंगे, समझेंगे और उनको याद रखने का प्रयास करेंगे। बिना रटे हम लोग उसको सीखने समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। इसके पहले भी हमने आपको बताया था कि हमारे पढ़ाने का मोड यही होता है, हम भरसक ये प्रयास करते हैं, हर संभव ये प्रयास करने का प्रयत्न करते हैं कि जहाँ तक हो सके आपको रटने से मुक्ति दिलाई जा सके, क्योंकि ग्रामर का नाम सुनते ही, रूल्स का नाम सुनते ही, चैप्टर्स का नाम सुनते ही आपके दिमाग में एक फियर क्रिएट होता है, फिर मुझे रटना ही होगा, रटने के अलावा क्या मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है? बिल्कुल ऑप्शन है। तो अब इसको हम लोग थोड़ा सा इन अ ब्रीफ एक मिनट में हम आपको समझाते चले कि कोई भी चीज़ कहीं भी आपको एक्सेप्शन के तौर पे क्यों समझाया जाता है। इसका सिर्फ और सिर्फ दो आइडियोलॉजी है। पहला आइडियोलॉजी कहता है कि यदि हमें आपको कोई भी चीज़ समझानी हो, किसी भी व्यक्ति को, किसी दूसरे को कुछ भी समझाना हो और उसके पास उसका डेप्थ ऑफ नॉलेज नहीं हो, कॉन्सेप्ट नहीं हो, तो उसको दो तरीके से समझा दे। पहला तरीका कि हम उसको बोल दें कि ये एक्सेप्शन है, ऐसा ही होता है अपवाद है, ठीक है। दूसरा तरीका कि ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता आया है, इसलिए आप भी इसको इसी फॉर्मेट में समझ लीजिए, रट लीजिए, इसी तरीके से यूज कीजिए। तो वो ये जो दोनों तरीके हैं, इन दोनों तरीकों में आपको सिर्फ और सिर्फ रटना पड़ता है, रटने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है। तो हम लोग इन सबों से बाहर बिल्कुल स्मूथ वे में पढ़ने का, समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के अपने इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने के पहले आपको थोड़ा सा हम रिमाइंड करवाते चलें, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर लें ताकि हमारे सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें, ठीक है। और हाँ, हमारा ये जो वीडियो है प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आता है, तो वीडियोस को देखना न भूलें। प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे जो वीडियो आता है, प्रत्येक वीडियो को ज़रूर से देखें, ठीक है। सो that कि आपके SSC में जिस किसी भी कॉन्सेप्ट पे कोई भी क्वेश्चन आता है उन सबों को बिना रटे आप सीखने समझने का प्रयास सीख जाएं, ठीक है, और उनको सॉल्व करना सीखें। दूसरी बात कि आपके आ, हर वीक में हर वीक में आपको एक प्रैक्टिस सेट हम लोगों की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है जो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल होता है। तो हमारे वेबसाइट पे विजिट करके उस प्रैक्टिस सेट को ज़रूर से यूज़ करें और उनमें जितने भी क्वेश्चन गिवन होते हैं उसको सॉल्व करें। और उसमें आपको कहीं भी कोई भी डाउट हो तो वेबसाइट पे ही आपको एक डाउट कम्युनिटी करके ऑप्शन दिया गया है, वहाँ पे आप पूछ सकते हैं। टेलीग्राम हमारा जो चैनल है, हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी आप अपने आप अपने डाउट को रख सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अब हम लोग सीखना ऐसे शुरू करते हैं। पिछले दोनों ही क्लासेस में हम लोगों ने सीखा था on the basis of caste there are five types of noun, जिनमें हम लोगों ने कवर किया था प्रॉपर noun से लेके एब्स्ट्रैक्ट noun तक, ठीक है। चलिए अब आज हम लोग शुरू करते हैं on the basis of caste there are two types of noun. गणना के आधार पर noun के दो भेद होते हैं, पहला काउंटेबल और दूसरा अनकाउंटेबल। अब काउंटेबल और, और अनकाउंटेबल में भी आप में से कई बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत जाती है। क्या दिक्कत जाती है भाई? तो ये देखिए आपके सामने हम एक एग्जाम्पल लिख रहे हैं मनी, दूसरा हम लिख रहे हैं स्टार। अब देखिए यहाँ पे कुछ कन्फ्यूजन है, आप में से कुछ बच्चों को, कुछ को लगता है कि ये काउंटेबल है, कुछ को लगता है अनकाउंटेबल है, कुछ को मनी में भी ऐसे ही प्रॉब्लम होती है, सर मेरे पॉकेट में रुपया है हम तो इसको गिन लेते हैं। तो मनी का मतलब पैसा, और पैसा तो हमारे हाथ में है ही, ठीक है। अब ऐसा नहीं है, ये जो मनी है ये कब काउंटेबल है कब अनकाउंटेबल है, इनका फॉर्मेट क्या है, आइए इनको थोड़ा सा हम लोग समझते चलें। तो सबसे पहले noun के फाइव टाइप्स जो हम सबों ने बचपन से पढ़ा है, उनमें से ये जो प्रॉपर है, कॉमन है और कलेक्टिव है, इन तीनों को काउंटेबल noun माना जाता है। सी एन बोले तो काउंटेबल noun. ये तीनों ही क्या हैं? काउंटेबल है। इन तीनों की काउंटिंग संभव है, ठीक है। अब देखिए, अब जो रिमेनिंग बचा material, material and abstract, abstract, इन दोनों को हम लोग अनकाउंटेबल मानते हैं। क्या मानते हैं? तो इन दोनों को हम लोग मानते हैं U C N. U C N बोले तो अनकाउंटेबल noun, ठीक है। एक बात हो गई यहाँ पे। अब देखिए इसके आगे हम लोग चलते हैं। यहाँ से ये जो स्टार है, इस स्टार का मीनिंग हम लोग क्या समझते हैं? तो स्टार का मीनिंग हम लोग समझते हैं तारे, ठीक है, जो आसमान में तारे आपको टिमटिमाते हुए नजर आते हैं, तो स्टार। अब देखिए स्टार जो है वो काउंटेबल है, जबकि हम में से बहुत सारे लोग इसको समझते हैं अनकाउंटेबल, ठीक है। जैसे आप में से कुछ बच्चों ने ज्योग्राफी ज़रूर से पढ़ा होगा। ज्योग्राफी में आप जाएंगे तो आपको मिलता मिल्की वे, हिंदी में सप्तऋषि आपने सुना होगा। तो सप्तर्षि जो होते हैं उसमें आप देखिएगा कि सप्तर्षि में स्टार कितने होते हैं, तो सेवन होते हैं। मिल्की वे में कुछ लिमिटेड होते हैं। और इसी प्रकार से इनका जो अपना अलग-अलग ग्रुप है उनमें अलग-अलग नंबर में, संख्या में स्टार अवेलेबल होते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। इसलिए ये कैसा है भाई, तो ये है काउंटेबल, जबकि हम में से बहुत सारे लोग इसको क्या मान लेते हैं, तो इसी को मान लेते हैं अनकाउंटेबल। तो स्टार सिंगुलर है और इसका प्लूरल क्या होता है, स्टार्स, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब आते हैं मनी पे। अब ये जो मनी है, मनी का मतलब हम लोग समझते हैं पैसा। जैसे आपने गाना सुना था क्यों पैसा पैसा करती है, तो ये पैसा जो है, मनी का मतलब दरअसल पैसा नहीं होता है। अब मनी कब काउंटेबल होता है, कब अनकाउंटेबल होता है, इसको थोड़ा ठीक से हम लोग समझते हैं। काउंटेबल फॉर्मेट में हम लोग तब यूज़ करते हैं जब इसके साथ कोई करेंसी ऐड हो जाए। करेंसी बोले तो जैसे मान लीजिए हम चर्चा करते हैं ये डॉलर की, हम चर्चा करते हैं इंडियन रुपीस की, आईएनआर की। तो ये डॉलर हो या रुपीस हो या किसी करेंसी को जब हम लोग ऐड कर देंगे तो करेंसी के ऐड करने से यही हो जाता है काउंटेबल। लेकिन विदाउट करेंसी ये जो मनी वर्ड है इसको ट्रीट करते हैं हम लोग अनकाउंटेबल। क्या ट्रीट करते हैं? अनकाउंटेबल। बात समझ में आ रही है? बिना किसी करेंसी के मनी क्या है? अनकाउंटेबल है। लेकिन करेंसी लगा दें तो करेंसी लगा के हम लोग उसको बनाते हैं काउंटेबल। जैसे कुछ और प्रॉब्लम्स होती है आपके साथ, क्या प्रॉब्लम होता है भाई, आइए इसको भी थोड़ा हम लोग सीखते हैं। जैसे ये देखिए वाटर, तो अब ये वाटर क्या है, आप में से शायद ही किसी को इसमें डाउट होगा कि वाटर काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है। आप सब लोग जानते हैं बचपन से ये क्या है भाई, अनकाउंटेबल noun. क्या है ये? अनकाउंटेबल noun है। इसी प्रकार से हम लोग टी की चर्चा कर लें तो ये कुछ ऐसे noun हैं जो कैसे हैं, अनकाउंटेबल noun है। ठीक है, अब जरा देखिए ये हैं तो अनकाउंटेबल, लेकिन आप जरा ध्यान दीजिए, आप जब भी कभी किसी चाय दुकान पे जाते हैं, वहाँ जाकर आप चाय वाले से बोलते हैं भैया चार कप चाय देना, दुकानदार आपको चार कप चाय दे देता है या जितना कप आप बोलते हैं उतना कप आपको चाय दे देता है और उसी कप के हिसाब से आपसे वो पैसे भी लेता है। तो सबसे पहली बात कि टी जब अनकाउंटेबल था तो उसको किस हिसाब से आप मेज़र करेंगे? जैसे पानी है, पेट्रोल है, आप उसको लीटर से माप लेते हैं। क्या कभी आपने चाय को लीटर से माप करके लिया है या दिया है किसी को? नहीं होता ऐसा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब हम लोग करते क्या हैं कि दुनिया के ऐसे जितने भी अनकाउंटेबल noun हैं, इनके पहले कुछ सर्टेन वर्ड का यूज़ करके इनको काउंटेबल फॉर्म में हम लोग चेंज करते हैं। बट ध्यान ये रहे कि ये जो अनकाउंटेबल है इसके फॉर्मेट में कहीं कोई चेंज नहीं होता, इनका सिंगुलर से प्लूरल एस ई एस ऐड करके नहीं बनता। इस बात का आप ध्यान रखें। हाँ, चेंज कहाँ पे देखने को मिलता है, इसके पहले जो सर्टेन वर्ड हम यूज़ करते हैं उसका सिंगुलर से प्लूरल बनता है, और फिर इनके बाद जो वर्ब यूज किए जाते हैं, जो क्रिया यूज की जाती है, वो वर्ब सिंगुलर या प्लूरल होता है। तो वर्ब कभी सिंगुलर होगा कभी प्लूरल होगा। वो किसके अकॉर्डिंग होगा, तो वो चेंज करता है according to that certain word. ठीक है, वो सिंगुलर होगा then the verb will be singular, वो प्लूरल होगा then the verb will be plural. और यदि यहाँ पे ऐसा कोई वर्ड यूज़ नहीं किया जाए, ऐसे किसी भी अनकाउंटेबल noun के पहले वो सर्टेन वर्ड यूज़ नहीं किया जाए, तो इसके साथ वर्ब हमेशा रहेगा सिंगुलर, क्योंकि अनकाउंटेबल noun हमेशा और हमेशा होता है सिंगुलर। कैसा होता है? अनकाउंटेबल noun हमेशा और हमेशा होता है सिंगुलर और वो भी लेता है सिंगुलर। इस बात को आप ध्यान से याद रखिएगा, क्योंकि ये आपके subject of agreement, narration, voice, tense, question tag, इन सभी जगहों पे आपकी हेल्प करता हुआ नजर आएगा। अनकाउंटेबल कैसा होता है? हमेशा सिंगुलर, वर्ब लेगा हमेशा सिंगुलर। ठीक है, अनकाउंटेबल noun हमेशा होता है नॉन लिविंग। कैसा होता है? नॉन लिविंग होता है। लेकिन जो काउंटेबल noun है वो सिंगुलर भी होगा और प्लूरल भी होगा। काउंटेबल noun सिंगुलर भी होगा और प्लूरल भी होगा। और दूसरी बात, ये तो इसका पहला फीचर था। दूसरा कि जब ये सिंगुलर होगा तो सिंगुलर वर्ब लेगा, प्लूरल होगा तो प्लूरल वर्ब लेगा। कौन? काउंटेबल noun, न कि अनकाउंटेबल। ठीक है, नेक्स्ट, जो काउंटेबल noun है वो लिविंग भी होता है, नॉन लिविंग भी होता है।
काउंटेबल noun लिविंग भी होगा, नॉन लिविंग भी होगा। अब फिर इन अ ब्रीफ अब काउंटेबल अनकाउंटेबल को हम लोग यहाँ पे समअप करने का प्रयास करेंगे। फिर से अनकाउंटेबल noun हमेशा सिंगुलर होगा, सिंगुलर वर्ब लेगा, और अनकाउंटेबल noun हमेशा और हमेशा होता है नॉन लिविंग। ठीक है, काउंटेबल की बात करें, काउंटेबल noun सिंगुलर भी होगा, प्लूरल भी होगा, जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा। ठीक है, दूसरी बात काउंटेबल के रेफरेंस में काउंटेबल noun लिविंग भी होता है, नॉन लिविंग भी होता है, लिविंग भी होगा और नॉन लिविंग भी होगा। ठीक है, चलिए तो काउंटेबल और अनकाउंटेबल को यहाँ पे हम लोगों ने क्लियर किया। अब आइए काउंटेबल अनकाउंटेबल के बाद आगे चलते हैं on the basis of formation. अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, on the basis of counting there are two types of noun. अब हम लोग पढ़ेंगे on the basis of formation there are two types of noun. कौन कौन से होते हैं भाई? तो पहला होता है सिंगल noun, सिंगल noun, और दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है कंपाउंड noun, कंपाउंड noun. अब देखें ये दोनों क्या होते हैं। सिंगल noun हम लोग उस noun को कहते हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड का बना होता है। कितने वर्ड का? सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड का बना होता है। एक वर्ड यानी कि जैसे हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे बात करें, ये रहे फादर, मदर, फ्रेंड, सिस्टर वगैरह वगैरह। ठीक है, कंपाउंड noun क्या होता है? ऐसे कोई भी noun जो एक से ज़्यादा शब्दों से मिलकर बने हों उनको हम लोग कहते हैं कंपाउंड noun. क्या कहते हैं हम लोग उसको? कंपाउंड noun. जैसे हम लोग यूज करते हैं हाईवे, यूज करते हैं हाईवे, एक्सप्रेसवे, बाईपास, ठीक है, on looker, on looker, bypass. फिर हम लोग यूज करते हैं जैसे ये देखें, ये था फ्रेंड, फ्रेंड क्या था? सिंगल noun, लेकिन हम लोग यहाँ पे लगा दें boy friend, girl friend, old friend, new friend वगैरह वगैरह। अब ये क्या हो गया, एक से ज़्यादा वर्ड से मिलकर बना है, इसलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे? कंपाउंड noun कहेंगे। हम लोग जो कॉपी यूज़ करते हैं जिसमें हम लोग कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ लिखते हैं, डायरी यूज़ करते हैं, तो आप अपने बचपन से जो कॉपी यूज़ करते आए हैं या अब भी यूज़ कर रहे होंगे, आप उस पर ध्यान दीजिए, लिखा होता है नोट बुक। क्या लिखा होता है? नोट बुक। अब ये एक से ज़्यादा वर्ड से मिलकर बना है, इसलिए इसको भी कहेंगे हम लोग कंपाउंड noun. अब ये जो कंपाउंड noun है ये अगेन फिर दो प्रकार के होते हैं। एक ऐसा कंपाउंड noun जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक ऐसा कंपाउंड noun जिनके बीच में कोई स्पेस नहीं होता, कोई हाइफन नहीं होता, ठीक है, ये तो इस टाइप के कंपाउंड noun को हम लोग कहते हैं कंपाउंड noun विदाउट हाइफन। क्या कहते हैं? कंपाउंड noun विदाउट हाइफन, ठीक है। लेकिन जरा ध्यान दीजिए, हम लोग यूज करते हैं father in law, father in Law, sister in law, ठीक है, जो आपको बहुत याद आती रहती हैं। तो ये जो फादर इन लॉ हैं, ब्रदर इन लॉ है, सिस्टर इन लॉ है, इसमें भी देखिए एक से ज़्यादा वर्ड मिलके ये बना हुआ है। तो ये भी क्या हो गया, कंपाउंड noun. और इसमें ज़रा ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखिए हाइफन का यूज़ किया गया है, ठीक है। तो या तो ऐसा लिखा जाए या ये नोटबुक टाइप का लिखा हुआ हो जिसके बीच में स्पेस हो, इन दोनों को ही हम लोग कहते हैं हाइफनेटेड कंपाउंड noun. हाईवे को क्या बोलेंगे, कंपाउंड noun विदाउट हाइफन। इसको क्या बोलते हैं, hyphenated compound noun, hyphenated compound noun, ठीक है, या कंपाउंड noun विथ हाइफन। बात समझ में आ रही है? तो इसको बोलेंगे कंपाउंड noun विदाउट हाइफन, इसको बोलेंगे कंपाउंड noun विथ हाइफन। यहाँ पे हाइफन आपको दिखाई देता है, यहाँ पे हाइफन हिडन होता है। बात समझ में आ रही है? तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट थे। इनका आगे चल के यूज हम लोगों को देखने को क्या मिलता है भाई, क्यों इसको पढ़ते हैं? इनका यूज आपको देखने को मिलता है सिंगुलर और प्लूरल के केस में, जब हम लोग नंबर पढ़ते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे इसका यूज आपको देखने को मिलता है। अब दूसरी बात ये रही कि नंबर या जो भी ग्रामर के रूल्स आपने अब तक पढ़े हैं, किसी भी सोर्स से पढ़े हैं, तो वहाँ पे आप बार-बार देखते हैं कि जो भी रूल मिलता है, रूल के नीचे उसका एक्सेप्शन लिखा हुआ मिलता है, कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए मिलते हैं। इसको फिर से हम रिपीट कर दें, जो भी रूल हम लोग ग्रामर में कहीं भी इंग्लिश में विशेष रूप से हम सबों ने पढ़ा है, तो ऊपर रूल लिखा होता है, उसके नीचे उसके एग्जाम्पल्स लिखे होते हैं और एग्जाम्पल के ठीक नीचे उसका एक्सेप्शन लिखा हुआ मिलता है, ठीक है। तो एक्सेप्शन क्यों मिलता है भाई? तो सिर्फ दो रीज़न है कि हम यदि आपको नहीं समझा सकते, समझाना ही है बट उसका आइडियोलॉजी मेरे पास नहीं है, कॉन्सेप्ट मेरे पास नहीं है, तो हम आपको दो तरीके से समझा सकते हैं। पहला, आपसे ये कह दें कि देखो भाई ये एक्सेप्शन है, इसी तरीके से होता है, आप इसको रट लो, ओके। दूसरा, हम आपसे कहें कि या तो आप इसको एक्सेप्शन मान लो या ये ऐसा ही होता है, आप इसको इसी तरीके से रट लीजिए। अर्थात दोनों में से कोई भी लॉजिक हम आपको दें, दोनों कुल मिला के एक ही लॉजिक है कि इसको रट लिया जाए, ठीक है। तो आगे हम लोग जब अभी थोड़ी देर बाद नंबर पे आएंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास ऐसा कोई भी एक्सेप्शन नहीं है और हम चीज़ों को बिल्कुल आसान तरीके से सबको कॉन्सेप्चुअली सीखने का, समझाने का आपको प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये थे कंपाउंड noun और single noun on the basis of formation. अब इसके आगे चलते हैं यहाँ से हम लोग, और अब हम लोग सीखने का प्रयास करते हैं on the basis of number. तो अभी तक फिर से आपको रिमाइंड करवाते चले, हम लोगों ने सीखा on the basis of caste, on the basis of formation, on the basis of counting. तीन बेसिस पे हम लोगों ने सीख लिया कि noun के कितने टाइप्स होते हैं।
अब चौथे आधार पे हम लोग पढ़ेंगे। पांचवा हमारे आपके एसएससी के सिलेबस में नहीं है, on the basis of gender जो noun के चार टाइप्स होते हैं वो एसएससी के सिलेबस में नहीं है, इसलिए उसको हम सबको नहीं पढ़ना है। तो आखिरी टाइप की बात करें हम लोग, हम लोगों को जो चौथा टाइप पढ़ना है on the basis of number, संख्या के आधार पे noun के फिर से दो टाइप होते हैं। पहला आप बचपन से जानते हैं सिंगुलर, और दूसरा भी आप बचपन से जानते हैं प्लूरल, ठीक है। और आप इसके ढेर सारे रूल भी पढ़ते आए हैं। तो अब आइए थोड़ा सा अलग अंदाज में हम लोग यहाँ पे क्लास को सीखने का, समझने का प्रयास करते हैं। देखिए क्या है, सिंगुलर किसको कहते हैं, प्लूरल किसको कहते हैं। जिसकी एंटिटी सिर्फ एक हो, जिसकी संख्या सिर्फ और सिर्फ एक हो, उसको हम लोग कहते हैं सिंगुलर। और जिसकी संख्या एक से ज़्यादा हो जाए, एक से ज़्यादा जैसे ही हुआ वो हो जाता है प्लूरल। बात समझ में आई? ठीक है। तो ये सारी बातें आप बचपन से जानते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ से कुछ पढ़ना शुरू करते हैं। सामान्य तौर पे हम सबों ने बचपन से पढ़ा है कि noun के लास्ट में एस या ई एस जोड़ के उसको सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। जैसे हम सबों ने बचपन से कुछ एग्जाम्पल लिया, ये था टेबल, तो टेबल का क्या बन जाता है, तो टेबल्स बन जाता है। ऐसा आप सबने पढ़ा है बचपन से। ये रहा फैन, तो फैन का क्या बन गया, फैंस बन गया। चेयर का चेयर्स बन गया। हैंड का हैंड्स बन जाता है, तो ये हैंड है, क्या करेंगे, इस लगा देंगे, बन गया इसका सिंगुलर से प्लूरल, ठीक है। अब आइए हम आपको बेसिक से रिवाइज करते हुए आगे की ओर ले चलते हैं और फिर इन सिंगुलर और प्लूरल के रूल्स पर बेस्ड आपके एसएससी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते चलेंगे। तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं हम लोग। अब देखिए इसके आगे की कहानी। फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि ऐसा कोई भी noun जिसके लास्ट में सी एच लगा हो, एस हो, डबल एस हो, सी एच एस एच हो, एक्स हो या जेड हो, ऐसा कोई भी noun जिसके एंडिंग में सी एच लगा हो, एस लगा हो, डबल एस लगा हो, एस एच लगा हो, एक्स लगा हो या जेड लगा हो, ये सब सिंगुलर होते हैं। और इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग इनके आखिर में क्या जोड़ते हैं, इनके लास्ट में, इनके एंडिंग में हम लोग ई एस ऐड करके इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। यही हम सबों ने बचपन से पढ़ा है। तो आइए इनका कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल भी ऐसे लेते हैं, एकदम आसान सा, जो आप बचपन से जानते हैं। जैसे बस, फिर मिल गया आपको क्लास, फिर आपको क्या मिला, बंच। अंगूर आप खाते हैं, अंगूर के गुच्छे को क्या बोलते हैं, बंच बोलते हैं। इसको हमने पिछले क्लास में ही आपको बताया था। फिर हम लोग लेते हैं बूस, बूस मीन्स झाड़ी। फिर ये tax and topaz, tax and topaz.
ठीक है, अब इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाना आप बचपन से जानते हैं, रूल अभी आपको सामने दिख भी रहा है। तो एक दो का हम बना लेते हैं। जैसे टैक्स का क्या बनेगा भाई, तो टैक्स का बनेगा टैक्सेस। ठीक है, टोपाज का टोपाज। अब बाकी सबका आप खुद से बना सकते हैं क्योंकि इन सबको आपने बचपन से पढ़ा हुआ है। ठीक है, क्लियर। तो सीधा आगे बढ़ते हैं। इन सबों का रिप्लाई आप कहाँ करेंगे, तो यूट्यूब पे कमेंट बॉक्स पे। अब यहाँ से आगे लेकर चलते हैं हम आपको। इसके बाद आपने फिर यहीं पे पढ़ा था कि ऐसे कुछ noun जिनके लास्ट में सी एच लगा होता है, तो सी एच का सबसे पहले कि हम लोग प्रोनाउंसिएशन क्या जानते हैं। तो ऐसे बच्चे जो इंग्लिश में बहुत वीक हैं, जिनकी इंग्लिश बहुत ही ख़राब हो या रही हो, तो ऐसे हम सब लोगों ने बचपन में यही सीखा था कि सी एच का प्रोनाउंसिएशन हम लोग क्या करते हैं, तो सी एच को पढ़ते हैं च। ये पढ़े थे के फॉर क, सी एच फॉर च और सी डबल एच फॉर छ। ठीक है, इस तरीके से हम लोगों ने पढ़ा था बारह खड़ी में। ठीक है, अब देखिए सी एच जो इंग्लिश है, इंग्लिश में यूनिफॉर्मिटी आपको जल्दी नहीं दिखाई देती क्योंकि इंग्लिश चलता है लॉजिकली। इंग्लिश कैसे चलता है? लॉजिकल तरीके से चलता है। बिना लॉजिक का इंग्लिश ग्रामर में कहीं कुछ भी होता नहीं है। अब इंग्लिश में अल्फ़ाबेट होते हैं कितने? 26। कितने अल्फ़ाबेट होते हैं? 26। लेकिन इनका जो फोनेटिक्स है, इनका जो प्रोनाउंसिएशन है, वो कई प्रकार का होता है। ठीक है, तो इनके जितने नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट्स हैं उनसे ज़्यादा इनके प्रोनाउंसिएशन के साउंड्स हैं। तो on the basis of sound इसको दो टाइप से पढ़ा जाता है। एक बार सी एच को पढ़ा जाता है च और एक बार सी एच को पढ़ा जाता है क। कब पढ़ते हैं? एक बार पढ़ते हैं इसको च और एक बार पढ़ते हैं क। अब इसका जो रूल है प्रोनाउंसिएशन का, ये हम आपको यहाँ पे सिखाना नहीं चाहेंगे क्योंकि यहाँ पे हम लोग इस तरीके से साउंड से या सिलेबस से थोड़ा सा बाहर जाते हुए नजर आएंगे क्योंकि ये फोनेटिक्स का पार्ट है। ठीक है, तो आप फिलहाल इसको तो बुक में ज़रूर पढ़े होंगे कि जैसे ये देखिए S T O M A C H. तो ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा ख़राब रही हो या अभी भी शायद हो, तो ऐसे कुछ बच्चे इसको स्टोमच पढ़ लिया करते हैं। तो ये स्टोमच नहीं है भाई, इसको पढ़ते हम लोग स्टमक। क्या पढ़ते हैं? स्टमक। अब देखिए इसका प्रोनाउंसिएशन किससे हो गया? क से हो गया। अब जैसे इसका प्रोनाउंसिएशन क हुआ तो जब ये च था तो इसके लास्ट में हम लोग ऐड करते थे ई एस, लेकिन जब ये क हो जाता है तो इसके लास्ट में हम लोग ऐड करते हैं एस। इसलिए स्टमक है सिंगुलर और इसका यदि प्लूरल बनाना हो तो हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग सिंपली इसमें एस ऐड करते हैं। और इसी प्रकार से एक और वर्ड आपको बुक में दिखता था, तो इसको भी आप में से कुछ लोग फिर से यहाँ पे च पढ़ लेते थे, ये च नहीं है, ये अभी भी क्या है, क है। तो चूंकि ये क है इसलिए इसके लास्ट में क्या लगेगा, तो एस लगेगा। एस लगेगा, क्या बन जाएगा, मोनार्क्स। क्या बनेगा ये, मोनार्क्स। ठीक है, यहाँ तक सब बातें आप बचपन से भली भांति जानते आ रहे हैं। अब कहानी इसके आगे से शुरू होती है। अब कहानी इसके आगे क्या शुरू होती है भाई, तो हम सबों ने पढ़ा है कि ऐसे noun जिनके लास्ट में वाई लगा हो, क्या लगा हो, ऐसे noun जिनके लास्ट में वाई लगा हो और वाई के पहले यदि यहाँ पे कोई भी वॉवेल लेटर अवेलेबल हो, तो हम लोग क्या करते थे कि सिंपली इसके लास्ट में एस ऐड करके इसको सिंगुलर से प्लूरल बनाते थे। ठीक है, जैसे कुछ एग्जाम्पल ले ले हम लोग, ये रहा डे, ये रहा की। अब देखिए इसके लास्ट में क्या है, वाई है, और वाई के पहले यहाँ देखिए क्या लगा हुआ है, वॉवेल है। यहाँ पे वाई के पहले क्या है, वॉवेल है। तो इसका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो हम लोग क्या लिखेंगे, तो हम लोग डे का लिखते हैं डेज, की का लिखते हैं कीज, ऐसा हम लोग लिखते हैं। ये आप बचपन से जानते हैं। थोड़ा और बढ़ाते हैं आपको बेसिक से आगे की तरफ। फिर इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि ऐसे noun जिनके लास्ट में वाई हो और वाई के पहले कोई कॉन्सोनेंट लगा हो, क्या लगा हो, कॉन्सोनेंट लेटर लिखा हुआ हो, तो वाई हो लास्ट में और वाई के पहले यदि कोई कॉन्सोनेंट लेटर लगा हो तो इसको हम लोगों ने पढ़ा था कि वाई को कन्वर्ट कर देते हैं आई में, किसमें, आई में, और अलग से ऐड क्या करते हैं, तो ई एस ऐड करते हैं। और कुछ लोग इसको सिंपली ऐसे समझते थे कि वाई को हटा देना है और वाई को हटा के उसकी जगह सीधा प्लेस कर देना है आई ई एस। तो आपने जैसे भी पढ़ा हो कुल मिला के चीज़ें एक ही हैं। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल ले लें हम लोग। जैसे हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड वाला, तो वाई होना चाहिए, वाई के पहले क्या होना चाहिए, कॉन्सोनेंट होना चाहिए। तो जैसे ये रहा एक एग्जाम्पल आपके सामने, बेबी, लेडी, आर्मी। अब इनका आप सिंगुलर से प्लूरल बनाना बखूबी जानते हैं। जैसे आर्मी का क्या हो जाएगा, आर्मीज। रिमेनिंग का बनाना आप जानते हैं, आप इसका आंसर बना के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक में आपको कोई डाउट नहीं होता है। अब इसके बाद हम यहाँ पे डाउट क्रिएट करते हैं आपके सामने। तो ये रहा अगला डाउटफुल सेक्शन आपका, ये रहा मंडे, ठीक है, ये रहा फेब्रुअरी, ये रहा जॉनी, इन तीनों का आप देख पा रहे हैं कि एंडिंग हो रहा है वाई से, आखिर में इनके क्या लगा हुआ है, इनका एंडिंग किससे है, वाई से। तो वाई इनके आखिर में लगा हुआ है, लास्ट में लगा हुआ है। यहाँ पे देखिए वाई के पहले ये आर क्या है, कॉन्सोनेंट। वाई के पहले ये एन क्या है, कॉन्सोनेंट। वाई के पहले ये ए क्या है, वोवेल। ठीक है, तो अब इनका सिंगुलर से प्लूरल आप लोग बनाइए। और हम जानते हैं कि आप में से कुछ बच्चे क्या करेंगे, यहाँ जॉनी का कुछ बच्चे इस तरीके से बनाएंगे, J O H N I E S, Johnnies. ठीक है, मंडे में तो शायद ही किसी को डाउट होगा क्योंकि आखिर में आपको दिख रहा है वाई, वाई के पहले आपको दिख रहा है वॉवेल, तो वॉवेल है तो सिंपली इसके लास्ट में क्या करेंगे, तो आप मंडे का बना देंगे एस लगा के मंडेज। इस तरीके से आप बनाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे अलर्ट हो जाइए, इसी को आपके बुक में यदि गिवन हो तो ये आपके बुक में यदि लिखा जाएगा तो आपको लिख के बताया जाएगा कि ये क्या है भाई, तो यही है आपका एक्सेप्शन। ठीक है, इसी को आपके बुक में क्या बताया जाएगा, एक्सेप्शन बताया जाएगा, बट ये एक्सेप्शन नहीं है। क्यों नहीं है, इसका कॉन्सेप्ट सीख लीजिए। आप देखिए इन सब के लास्ट में वाई जरूर लगा है और वाई के पहले चाहे वॉवेल लिखा हो या कॉन्सोनेंट लिखा हो, आप इनको नोटिस कीजिए ये कौन से noun है जो on the basis of caste हम लोगों ने 5 टाइम्स पढ़ा था, उसमें से ये कौन से टाइप है, तो ये सारे के सारे हैं प्रॉपर noun. और हमने जब आपको प्रॉपर noun पढ़ाना शुरू किया था तब भी हमने आपको ये बताया था कि दुनिया का कोई भी प्रॉपर noun हो, चाहे उसमें कुछ भी कर लीजिए, उसके पहले आप उसके आखिर में कुछ भी लगा हो, उसके पहले वॉवेल हो, कॉन्सोनेंट हो, कुछ भी हो, इन सब का किसी भी प्रॉपर noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो प्रॉपर noun के एंडिंग में केवल एस जोड़ के उसका सिंगुलर से प्लूरल बनाया जाता है। यही बात हमने आपको प्रॉपर noun पढ़ाते समय बताया था। ठीक है, यही बात हमने आपको प्रॉपर noun पढ़ाते समय बताया था और तब हमने आपको बताया भी था कि आगे जब हम लोग नंबर पढ़ेंगे तो नंबर में इसके विस्तार से चर्चा करेंगे। तो अब ये समय आ गया है जब हम लोग ये सीख चुके हैं। ठीक है, चलिए, तो इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। दुनिया का कोई भी प्रॉपर noun हो, उसके एंडिंग में कुछ भी हो, उसके आखिर में वाई लगा हो, एक्स लगा हो, जेड लगा हो, एस लगा हो, डबल एस लगा हो, सी एच लगा हो, ठीक है, कुछ भी लगा हो, उसके पहले वॉवेल हो, कॉन्सोनेंट हो, हमें कोई मतलब नहीं है। यदि वो प्रॉपर noun है तो उसका सिंगुलर से प्लूरल सिर्फ ए और सिर्फ एक ही तरीके से बनेगा। कैसे बनेगा, तो सिर्फ एस ऐड करके। ठीक है, इसके एंडिंग में कभी भी ई एस ऐड नहीं हो सकता, वाई को आई में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो ये जो जॉनी का जॉनी आप में से कुछ बच्चे किए होंगे या ऐसा करने का प्रयास कर रहे होंगे, ये आंसर आपका गलत था। इसका सही आंसर क्या बनेगा, ये देखिए जॉनी है, सॉरी ये आपका जॉनी है, जॉनी के लास्ट में केवल एस ऐड कर देंगे, ये बन गया इसका सिंगुलर से प्लूरल, और इसी प्रकार से फरवरी का भी बनेगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। एक एक्सेप्शन यहाँ पे आपका डील हो चुका। अब इसके आगे बढ़ते हैं, चलते हम लोग फिर से थोड़ा सा बेसिक, फिर आपको ले चलेंगे एक्सेप्शन की दुनिया में, और आपको फिर हम वहाँ पे दिखाने का प्रयास करेंगे कि कैसे वो एक्सेप्शन नहीं होता, उसका क्या कॉन्सेप्ट है और उसको हम लोग कैसे सीख के इम्प्रूव करेंगे। तो अगला कॉन्सेप्ट था कि यदि कोई भी ऐसा noun जिसके लास्ट में ओ लगा हो, क्या लगा हो, ओ लगा हो, और इसके पहले यदि यहाँ पे वॉवेल हो, क्या हो, वॉवेल हो, तो इसका प्लूरल कैसे बनाते हैं, सिर्फ और सिर्फ एस ऐड करके बनाते हैं। किंतु वहीं पे सेकंड रूल हम लोगों ने पढ़ा था कि यदि कोई ऐसा noun जिसके आखिर में ओ लगा हो और इसके पहले यदि यहाँ पे कोई कॉन्सोनेंट लगा हो, कॉन्सोनेंट लेटर प्रेजेंट हो इस ओ के पहले, तो इसका सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं, ई एस ऐड करके हम लोग बनाते हैं। और यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे केवल एस ऐड करके बनाते हैं, यहाँ ई एस ऐड करके बनाते हैं। ये हम सबों ने बचपन से पढ़ा है, सीखा है, जाना है और इसका खूब यूज़ भी हम लोग किए हैं। तो अब यहीं पे हम आपके सामने एक्सेप्शन को प्रेजेंट करते हैं। अब आप ज़रा देखिए, ये रहा कैंटो। कैंटो आप में से कुछ बच्चों को हो सकता है नहीं समझ में आए। अब ये फोटो तो ज़रूर समझ में आता है, फोटो का ज़रा बनाइए आप सिंगुलर से प्लूरल। ये पियानो, इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाइए, और यही सब हम लोगों को देखने को मिलता है एक्सेप्शन में। और हम आपको तुरंत अभी यहाँ पे फिर ये बताएंगे इन रूल का कुछ एग्जाम्पल दे करके, देने के बाद कि इनमें से कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, एक्सेप्शन क्यों नहीं है, इनका क्या कॉन्सेप्ट है, इन सबों पे हम लोग यहाँ पे अभी तुरंत थोड़ी देर बाद चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट पेज में, कुछ एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। जैसे ये रहा मैंगो, इसको हम बचपन से जानते हैं। तो मैंगो का क्या बनता है भाई, मैंगोज। ठीक है, अब ये रहा जैसे फराओ, फराओ का क्या बनेगा, तो फिर देखिए लास्ट में क्या लगा है, ओ लगा है, ओ के पहले क्या है, वॉवेल लेटर है, तो फराओ का हो गया फराउज। अब एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे बम्बू, तो बम्बू का क्या बनेगा सिंगुलर से प्लूरल, बम्बूज। ठीक है, पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो, अब इसका क्या बनेगा, तो फिर इसमें इस ऐड कर देंगे, बन गया पोर्टफोलियो से पोर्टफोलियोज। ठीक है, ये बातें आपको समझ में आ रही है। अब मैंगो के बाद एक दो और एग्जाम्पल ले लें, ये भी आपने बचपन में पढ़ा था, जैसे हीरो, तो हीरो का क्या बनाते हैं, हीरोज बनाते हैं। टोमेटो, तो टमाटो का क्या करेंगे? टमाटोज। तो केवल एस ऐड करके बनेगा क्या? नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि यहाँ पे जो लेटर लगा हुआ है, ये देखिए, ये जो लेटर लगा हुआ है ये क्या है? ओ है, और ओ के पहले ये जो टी है, ये टी क्या है? तो कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट है तो इसका सिंगुलर से प्लूरल केवल एस ऐड करके नहीं बनाते, बल्कि इसके लास्ट में हम लोग ई एस ऐड करके इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। जैसा कि हम लोगों ने यहाँ मैंगोज़ में देखा, जैसा कि हम लोगों ने हीरोज़ में देखा, वैसा ही हम लोगों ने टमाटो में भी देखा। ये आप बचपन से जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ा सा आगे निकलते हैं, स्मूथ और कंफर्ट जोन से थोड़ा सा आगे चलते हैं, बाहर चलते हैं। अब जरा ध्यान दीजिए, अभी अभी हमने आपको कुछ एग्जाम्पल दिया था, जैसे ये रहा फोटो, ये रहा पियानो, कैंटो, ज़ीरो, टॉर्नेडो, ठीक है। अब इनको जरा आप ध्यान से देखिए, इन सबों के एंडिंग में क्या लगा है? ओ लगा हुआ है। ओ के पहले क्या है? सब में आप देख रहे हैं ओ के ठीक पहले क्या है? तो एक कॉन्सोनेंट लेटर लगा हुआ, ठीक है। लेकिन इनमें से किसी का प्लूरल ई एस लगाकर नहीं बनता है। ई एस लगाकर इनमें से किसी का सिंगुलर से प्लूरल हम लोग नहीं बनाते। क्यों नहीं बनाते? तो आखिर क्या लगाकर बनाते हैं? तो इनमें से कोई भी हो, इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इनके एंड में केवल और केवल हम लोग एस ऐड करते हैं। क्यों ऐड करते हैं? इसी को हम लोगों को पढ़ाया गया था, या हम लोगों को पढ़ने को सीखने को मिलता है कहाँ पे? एक्सेप्शन में, जिसकी चर्चा आज के क्लास में हम शुरू में ही कर रहे थे कि आपके बुक में एक्सेप्शन गिवन होता है और इनमें से एक भी एक्सेप्शन नहीं है। क्यों एक्सेप्शन नहीं है, आइए इसकी चर्चा हम लोग करते हैं। अब देखिए क्या है कि ये सब के सब टेक्निकल वोकैबुलरी से लिए गए वर्ड हैं। अब ये टेक्निकल वोकैबुलरी क्या है हम लोग ये भी नहीं जानते। जैसे हम सब लोग कंप्यूटर तो जानते हैं, कंप्यूटर तो जानते हैं। अब कंप्यूटर धरती पे शुरू से था क्या? नहीं था। सौ साल पहले था क्या? नहीं था। ये बाद में आया। अब जरा देखिए, कंप्यूटर हम में से कोई भी यूज़ करता है तो कम से कम वर्ड पे कुछ नहीं करते होंगे तो कुछ भी आप लिखने पढ़ने का प्रयास करते हुए तो कुछ गलती हो जाता है, कुछ गलती से मिट जाता है। तो वहाँ पे ज़रा आप नोटिस कीजिए, ध्यान दीजिए, आपको ऊपर कॉर्नर में लेफ्ट साइड में रिबन के ऊपर लिखा होता है अंडू रीडू, ये इसके सिंबल बने होते हैं, बना होता है।
इस टाइप से, ठीक है। तो अब हम आपको समझाना यहाँ पे ये चाह रहे हैं, हम ये सिंबल आपको नहीं सिखा रहे हैं और ना ही हम आपको कंप्यूटर का कोई कोर्स कराने जा रहे हैं। हम आपको सिखाना सिर्फ ये चाह रहे हैं कि आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, अंडू के लास्ट में क्या लगा है, ओ लगा है, इसके पहले क्या है, ये कॉन्सोनेंट। रीडू के लास्ट में क्या लगा है, ओ, इसके पहले क्या है, ये कॉन्सोनेंट। तो अंडू रीडू हम लोग कई बार करते हैं, ठीक है। कभी-कभी एक बार में काम चल जाता है, कभी-कभी हम लोगों को एक से ज़्यादा बार यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। जब इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो हम लोगों को इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए इनके लास्ट में ई एस लगाना चाहिए था। इनके लास्ट में क्या लगाना चाहिए था, ई एस, बट लगता नहीं है। अब कम से कम अंडू और रीडू तो आपको समझ में आ रहा है कि ये कंप्यूटर साइंस के वोकेबलरी से लिया गया वर्ड है, ये तो समझ में आ रहा है। तो ये इंग्लिश लैंग्वेज का अपना वर्ड नहीं है, बल्कि कंप्यूटर साइंस से, कंप्यूटर साइंस के डिक्शनरी से लिया गया वर्ड है। तो ऐसे ही वर्ड को हम लोग कहते हैं टेक्निकल वोकेबलरी, टेक्निकल डिक्शनरी से लिया गया वर्ड टेक्निकल वर्ड। बात समझ में आ रही है? तो इन द सेम वे ये जो टॉर्नेडो है, टॉर्नेडो क्या होता है, एक प्रकार का समुद्री विज्ञान। तो ये ओशन साइंस से, समुद्री विज्ञान से लिया गया शब्द, जीरो मैथमेटिक्स से लिया गया शब्द। ये कैंटो, ये फोटो, ये फिजिक्स का वर्ड है। पियानो म्यूजिक साइंस का, संगीत शास्त्र का एक वर्ड है। तो चूंकि ये इंग्लिश वोकेबलरी के अपने वर्ड नहीं हैं, बल्कि दूसरे टेक्निकल वोकेबलरी के डिक्शनरी से लिए गए वर्ड हैं, तो इनका जब भी कभी हम लोग प्लूरल बनाएंगे या बनाते हैं या बनाना पड़े तो इनका सिंगुलर से प्लूरल हमेशा और हमेशा बनता है सिर्फ और सिर्फ एस ऐड करके। क्या ऐड करके? एस ऐड करके। तो फोटो का क्या बनेगा? फोटोज। अब एक हम बना देते हैं यहाँ पे फोटोज। अंडू का क्या बनेगा? अंडूज। रीडू का रिडूज, ठीक है। पियानो का पियानो। जब बाकी का आंसर आप करेंगे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और फिर इससे आगे के कुछ और रूल्स को हम लोग सीखना शुरू करते हैं। फिर इसके आगे आप नोटिस किए होंगे या आपने बचपन में पढ़ा था कि ऐसे कोई भी noun जिनके लास्ट में एफ या एफ ई लगा हो, एफ या एफ ई लगा हो, तो इस एफ या एफ ई के बदले हम लोग यूज करते हैं वी ई एस, ठीक है। अब वीडियो में थोड़ा सा आपको डिस्टर्बेंस महसूस हो रहा होगा, थोड़ा सा साउंड का प्रॉब्लम आ रहा होगा, ये इसलिए है क्योंकि यहाँ मेंटेनेंस का काम चल रहा है, ठीक है। तो जहाँ तक हो सके हम लोग इसको अवॉइड करने का प्रयास करते हैं, बट चूँकि काम लगातार चल रहा है तो इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको हो सकती है, उसके लिए हमें आप क्षमा करें, इसके लिए हम आपके क्षमा प्रार्थी, ठीक है। चलिए तो अब इसका कुछ एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल फटाफट लेते चलिए।
नाइफ, वाइफ, ठीक है, वुल्फ। तो अब इनका जब प्लूरल बनाना हो तो क्या बनाते हैं ये आप बचपन से जानते हैं, बाकी का आप खुद से बनाएंगे और आंसर आप कहाँ करेंगे तो कमेंट बॉक्स में करेंगे। ठीक है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद फिर आपको यहीं पे कुछ एक्सेप्शन देखने को मिलता है। क्या मिलता था भाई? जैसे कुछ एग्जांपल ले लें हम लोग, ये रहा ब्रीफ, ये रहा प्रूफ, ये रहा ऑफ। अब यदि इनके सिंगुलर से प्लूरल की बात करें तो ये आपको कहाँ पे मिलता है, तो जो कोई भी बुक आप पढ़ते हैं, जिस किसी भी बुक को आपने पढ़ा है, वहाँ पे आपने नोटिस किया होगा कि ये सब जो एफ या एफ ई वाले रूल हम लोगों को पढ़ने को मिलते हैं बुक में, तो जहाँ कहीं भी एफ या एफ ई वाला रूल गिवन होता है उसी के ठीक नीचे ये एक्सेप्शन में ऐसे कोई वर्ड आपको दिखाई पड़ते हैं। अब वहाँ पे एक्सेप्शन में दो, चार, दस, बीस कोई भी वर्ड हो सकता है, जनरली चार पाँच वर्ड आपको गिवन होता है एक्सेप्शन में। ठीक है, तो अब ये कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। और इनका सिंगुलर से प्लूरल हम लोग कैसे बनाते हैं, अब आइए इनकी चर्चा हम लोग करते हैं। तो इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो सिर्फ और सिर्फ एस ऐड करके बनाते हैं। क्यों, क्यों ऐसा करते हैं, अब इसकी चर्चा हम लोग करें। देखिए, सिंगुलर से प्लूरल जो हम लोग बनाना सीखे, जितने भी अभी तक हम लोगों ने रूल सीखे, वो बेसिकली आप देखेंगे कि कॉमन noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाया जाता है एस या ई एस ऐड करके। प्रॉपर noun पे आपने सीखा कि प्रॉपर noun था तो प्रॉपर noun के एंड में वाई लगा हो, ओ लगा हो, एक्स हो, सी एच हो, एस हो, डबल एस हो, सी एस एच हो, जेड लगा हो, कुछ भी लगा हो, उसके पहले वॉवेल हो, कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट लगा हो, कोई भी हमें मतलब नहीं होता, सिर्फ प्रॉपर noun होने की वजह से उसका प्लूरल सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से बनता है। कैसे बनता है? तो सिर्फ एस लगाकर। ठीक है, इन द सेम वे ये जितने भी वर्ड आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, दरअसल ये noun है ही नहीं। क्या है? noun नहीं है। ठीक है, तो ऐसा कोई भी पार्ट्स ऑफ स्पीच या ऐसा कोई भी वर्ड जो बेसिकली noun नहीं हो, जो बेसिकली noun नहीं हो, उनका यदि सिंगुलर से प्लूरल कहीं भी हम लोगों को बनाना पड़े तो इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका होता है। क्या तरीका होता है भाई? By adding only and only S. क्या? By adding only and only S. ठीक है, इनके लास्ट में ई एस ऐड नहीं होता, तो प्रॉपर noun के एंडिंग में कभी ई एस नहीं लगता। और कोई भी ऐसा वर्ड जो किसी दूसरे पार्ट्स ऑफ स्पीच का हो किंतु उसका यूज़ कभी-कभी noun के रूप में किया जाए, ठीक है, तो उनके लास्ट में सिर्फ और सिर्फ एस ऐड करके हम लोग उनका सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। बात समझ में आया? जैसे आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे, आपके एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया कई बार, लुक, तो सेंटेंस में गिवन रहेगा लुक। अब लुक का मतलब क्या होता है? देखना, ये क्या है? वर्ब है। और इसका noun फॉर्मेट यूज़ करना हो तो हम लोग क्या करते हैं, इसके लास्ट में एस ऐड कर देते हैं। बात समझ में आई? ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों को आगे चल के पढ़ना है, क्योंकि ये पैटर्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है और पूछा जाता है, आगे भी पूछा जाएगा, इसलिए हम लोगों को ये पढ़ना ही होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए अब यहाँ से हम लोग थोड़ा सा आगे निकलते हैं। तो इन सबों का प्लूरल कैसे बनेगा? ऑफ का ऑफ्स। अब ये ऑफ क्या था? प्रेपोजिशन था। चीफ क्या है? एडजेक्टिव है। प्रूफ क्या है? ब्रीफ क्या है? तो इन सब का कैसे बनेगा? सिर्फ और सिर्फ एस लगाकर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं कुछ और सीखने का प्रयास करते हैं। अब आपको सीखना क्या है, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोग कंपाउंड noun पढ़ रहे थे। कंपाउंड noun में हमने आपको बताया ये फादर इन लॉ, ऐसा हम लोगों ने देखा था। इसको हमने बताया था हाइफनेटेड कंपाउंड noun. ठीक है, तो ऐसा कोई भी कंपाउंड noun हो, इसका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो हम लोग इसका सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं? तो जो कॉमन ट्रेंड है, जिसको हम सब लोग बचपन से जानते हैं, सीखते आ रहे हैं, वो ये आखिर में लगा दीजिए एस या ई एस। तो लॉ था इसलिए लॉज लगा दिए। क्लियर? यही फॉर्मेट आपके एग्जाम में दिखाई पड़ता है, या तो ऐसा दिखाई देगा या ऐसा। ये दो फॉर्मेट आपको एग्जाम में देखने को मिलता है और ये दोनों ही फॉर्मेट क्या है, ये भी रॉन्ग है और ये भी रॉन्ग है। बात समझ में आ रही है? तो इनके कॉन्सेप्ट को भी हम लोग आगे सीखेंगे। अब सिंगुलर और प्लूरल से जुड़ा हुआ एक और कॉन्सेप्ट हम लोग सीखते चले। अब हम लोगों ने बचपन से जो भी बुक पढ़ा है उसमें हम लोगों को देखने को मिला था ये मैन। तो मैन का सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते थे? मेन। इसका लॉजिक कुछ बुक्स में ये गिवन होता था या हम लोगों को पढ़ाया भी जाता था स्कूल में, कोचिंग में, कि कुछ ऐसे noun होते हैं जिनके बीच के लेटर्स को चेंज करके हम लोग इनका सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। और उसी में हम लोगों को ये सिखाया जाता था गूज, और प्लूरल हम लोग क्या बनाते थे? गीज। ठीक है, तो अब ज़रा बताइए, ये रहा मिस्टर, इसका कैसे बनाएंगे? ठीक है, और इसी तरीके से ये रहा ऑक्स, उसी तरीके से ये रहा चिल्ड्रन। तो इसका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो हम लोग क्या करें? तो मिस्टर का बनता है मेसर्स, ठीक है, ये देखिए ऑक्स, ऑक्सेन, तो ये था चिल्ड्रन, ये ऑलरेडी था प्लूरल। इसका सिंगुलर क्या होता है? तो इसका सिंगुलर होता है चाइल्ड। ठीक है, इसमें भी देखिए यहाँ पे हमने वॉवेल को चेंज नहीं किया या किसी लेटर को चेंज करके इनका सिंगुलर से प्लूरल नहीं बनाया, यहाँ भी किसी लेटर को चेंज करके सिंगुलर से प्लूरल नहीं बना। अर्थात ये कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो इंग्लिश शब्दावली में नहीं थे, जो इंग्लिश लैंग्वेज में बेसिकली थे नहीं, ये दूसरे भाषा से लिए गए। अब देखिए होता क्या है कि सभी भाषाओं में दूसरे कुछ प्रचलित भाषा के बहुत पॉपुलर लोकप्रिय शब्दों का मिश्रण होता रहता है, एडिशन होता रहता है। ठीक है, जैसे अभी कोविड एकदम जो सूटेबल और लेटेस्ट है, उसके मदद से हम लोग आपको यहाँ पे सीखने सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे कोविड, कोविड पहले दुनिया में नहीं था लेकिन अब आ गया। अब देखिए दुनिया के जितने भी डिक्शनरीज हैं सभी डिक्शनरी में ये शामिल हो जाएगा कोविड। ठीक है, बात समझ में आई। इसी प्रकार से लाठी, इसी प्रकार से पापड़, लोटा, ऐसे बहुत सारे हिंदी के वर्ड हैं जो बाद में इंग्लिश डिक्शनरी में ऐड कर लिए गए। ठीक है, जैसे मोदी जी आए तो मोदी जी का बड़ा एक कॉमन टैगलाइन रहता है, भाइयों बहनों, भाइयों बहनों। तो भाइयों बहनों के लिए इंग्लिश डिक्शनरी में पहले से ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वर्ड का यूज़ किया जाता है, इसलिए भाइयों और बहनों के लिए, दोस्तों मित्रों के लिए, चूँकि इंग्लिश डिक्शनरी में पहले से वर्ड अवेलेबल है इसलिए ये वर्ड यूज़ नहीं किया गया, इसको इंग्लिश डिक्शनरी में शामिल नहीं किया गया, वरना ऐसे कई शब्दों को भी इंग्लिश डिक्शनरी में शामिल कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से आगे निकलते हैं हम लोग और अब इसके बाद हम लोग सीखना शुरू करते हैं कि अपने एसएससी एग्ज़ाम में ऐसे वो कौन-कौन से रूल्स हैं जिन पे बेस्ड आपके एसएससी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए करते हैं। तो चलते हैं थोड़ा सा हम लोग स्लाइड की तरफ और देखिए अब हम लोग को पढ़ना है ESC, police, chief minister, cup full. अब ये देखिए जो कप फुल आपको नज़र आ रहा है, ये जो चीफ मिनिस्टर आपको नज़र आ रहा है, तो मिनिस्टर तो समझ में आता है कि भाई ये कॉमन noun है, ये कप समझ में आता है कि ये noun है, लेकिन ये फुल क्या है, noun नहीं है। ये पुलिस सिंगुलर होता है या प्लूरल होता है, इसमें भी आपको कंफ्यूजन है। तो इन सारे कंफ्यूजन से बाहर निकलने के लिए हम लोग इसको थोड़ा ठीक से सीखने समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले बोर्ड को क्लीन करते हैं और अब हम आपको यहाँ से लेके चलते हैं आगे। सबसे पहले ये देखिए सीव, ये सीफ, सीफ का मतलब क्या होता है? कागज़ का टुकड़ा। अनाज के रेफरेंस में यदि बात करें तो अनाज का जो गट्ठर होता है उसको बोलते हैं सीफ, ठीक है। अब ये गट्ठर क्या है? कॉमन noun है। जैसे धान हो, गेहूं हो, ठीक है, ये जब कटता है तो जो किसान होते हैं या खेत में काम करने वाले जो मजदूर होते हैं वो क्या करते हैं, इनका एक बंडल बनाते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? सीफ बोलते हैं। तो चूंकि ये सीफ क्या है, कॉमन noun है, इसलिए इनका प्लूरल जब बनाते हैं तो क्या बनता है इनका प्लूरल? सीव्स। तो ऐसे नहीं बनाते हैं, ऐसे आपके एग्जाम में गिवन होगा जो तरीका गलत है। चूंकि ये कॉमन noun है तो इसका करेक्ट वे क्या है, ये इसका करेक्ट वे है। आपके एग्जाम में इस फॉर्मेट को दिया रहेगा, ये फॉर्मेट आपके एग्जाम में दिखाई देगा जो कैसा है, गलत है, और ये फॉर्मेट कैसा है, ये ग्रामेटिकली करेक्ट है, ठीक है। अब देखिए पुलिस, इस पुलिस वर्ड से आपको कंफ्यूजन है। क्या कंफ्यूजन है भाई? तो पुलिस का मतलब हम में से कई लोग समझते हैं सिंगुलर, कई लोग समझते हैं प्लूरल, और हम में से कई लोग इसी का सिंगुलर बना लेते हैं पुलिसमैन, प्लूरल भी बना लेते हैं पुलिसमैन। अब देखिए इस कंफ्यूजन को दूर करें हम लोग हमेशा और हमेशा के लिए। पुलिस वर्ड से पुलिस डिपार्टमेंट में काम करने वाले समस्त कर्मचारियों का बोध होता है, चाहे वो किसी छोटे पोस्ट पे काम करता हो या किसी हायर रैंक पे काम करता हो। पुलिस विभाग का कोई बड़ा से बड़ा अधिकारी ही क्यों ना हो, पुलिस वर्ड का यूज़ करने से उन सबों का सेंस एक्सप्रेस होता है। ये जो पुलिस है ये हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल और वर्ब लेता है प्लूरल। तो पुलिस कैसा होता है? पुलिस हमेशा कैसा होगा? प्लूरल। और इसके बाद आने वाला वर्ब कैसा होगा? ये भी होगा प्लूरल, ठीक है। अब जहाँ कहीं भी ये वर्ब इंक्लूड हो जाता है कि वर्ब सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, तो ये वर्ब सिंगुलर या प्लूरल हम लोगों को कहाँ पढ़ने को मिलता है? तो ये पढ़ने को मिलता है हम लोगों को सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, जो हम लोग noun के पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इन छोटे-छोटे बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम लोग सीखते हैं चीफ मिनिस्टर। अब देखिए ये जो चीफ है, ये जो चीफ है इसको थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था कि चीफ क्या है, एडजेक्टिव है। अब ये देखिए चीफ मिनिस्टर, ठीक है, चीफ मिनिस्टर। अब इसमें क्या है कि ये मिनिस्टर साहब तो कॉमन noun है, कॉमन noun, ये क्या है, कॉमन noun है, ठीक है। लेकिन ये चीफ क्या है, एडजेक्टिव है। और चीफ मिनिस्टर दो शब्दों से मिलकर बना है, इसलिए सबसे पहले ये क्या हो गया, कंपाउंड noun हो गया। ऐसे कोई भी कंपाउंड noun जिसका एक वर्ड noun हो और दूसरा वर्ड noun नहीं हो, बल्कि किसी दूसरे पार्ट्स ऑफ स्पीच से लिया गया हो, इनका यदि प्लूरल बनाना हो तो सिर्फ और सिर्फ noun वाले पार्ट का हम लोग सिंगुलर से प्लूरल बनाकर उस पूरे के पूरे कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। जैसे ये जो चीफ मिनिस्टर है इसका यदि प्लूरल बनाना हो तो इसका प्लूरल क्या लिखेंगे हम लोग, तो हम लोग लिखेंगे चीफ मिनिस्टर्स। क्या लिखेंगे? Chief ministers. अब इस चीफ में अलग से ए सी एस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है या इस एफ को वी ई एस में कन्वर्ट करने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है। बात समझ में आ गई? चलिए अब अगले कॉन्सेप्ट को सीखें हम लोग। हमारा अगला कॉन्सेप्ट क्या है भाई? तो अगला कॉन्सेप्ट है कप फुल। कप फुल। अब देखिए ये भी दो वर्ड से बना, एक कप और दूसरा फुल, तो ये भी क्या हो गया? कंपाउंड noun हो गया। अब इनका रूल क्या है, आइए इसको सीखते हैं। ऐसे कोई भी कंपाउंड noun, ऐसे कोई भी कंपाउंड noun जिनके एंडिंग में आपको एफ यू एल दिखाई पड़े, क्या दिखाई पड़े? एफ यू एल फुल लगा हुआ दिखाई पड़े, इनका जब भी कभी सिंगुलर से प्लूरल बनाया जाता है या बनाया जाए तो इनके एंड में यहाँ पे एस ऐड करके हम लोग बनाते हैं इनका सिंगुलर से प्लूरल। क्या ऐड करते हैं? तो इनके एंड में हम लोग सिर्फ और सिर्फ एस ऐड करके बनाते हैं इनका सिंगुलर से प्लूरल। आपके एग्जाम में कैसे गिवन होता है ये देखिए, आपके एग्जाम में गिवन होता है कप्स फुल, और ये पैटर्न कैसा है? तो ये पैटर्न रॉन्ग है। इनका करेक्ट आंसर क्या होता है? तो करेक्ट आंसर होता है कप फुल्स। ये कैसा है? तो ये करेक्ट है, और ये कैसा है? ये रॉन्ग है। ठीक है, बात समझ में आई। अगला कंफ्यूजन आता है यहाँ से, मैन सर्वेंट, वुमेन सर्वेंट, इस तरीके का क्या कॉन्सेप्ट है, इसको आते हैं थोड़ा सा हम लोग बोर्ड की तरफ। देखिए मैन सर्वेंट हो, लेडी डॉक्टर हो, मैन ईटर हो, ठीक है, वुमेन वुमेन हेटर हो, ये सब के सब क्या हैं? तो सबसे पहले चूंकि ये एक से ज़्यादा वर्ड से मिलकर बने, इसलिए इन सबों को हम लोग क्या कहेंगे? कंपाउंड noun कहेंगे। इनका कॉन्सेप्ट क्या है इसको थोड़ा आप ठीक से समझने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि ये यदि आपके बुक में, एक तो ये बुक में गिवन होता नहीं, अगर आपके बुक में गिवन हो तो एक्सेप्शन के पार्ट में चला जाता है।
और चूंकि हमारे पास ऐसा कोई एक्सेप्शन है नहीं, इसलिए हम आपको एक्सेप्शन के तौर पे पढ़ाते कुछ भी नहीं है। मेरे पास एक्सेप्शन होता ही नहीं है। हम सब कुछ आपको लॉजिकली समझाने का प्रयास करते हैं, डेप्थ ऑफ नॉलेज में ले जाकर समझाने का प्रयास करते हैं, ताकि आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत न हो और हम आपको रटने से जहाँ तक हो सके हर संभव मुक्ति दिला सकें। ठीक है, अब देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है। इनका कॉन्सेप्ट ऐसा है कि ऐसे कोई भी कंपाउंड noun, इसको ठीक से समझिएगा, एकदम सीरियस होकर, बी अलर्ट, पूरे कंसंट्रेशन के साथ। ऐसा कोई भी कंपाउंड noun जिसका एक word man, woman, boy, girl, male, female, ऐसा कोई भी हो, ठीक है, ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। ऐसा कोई भी कंपाउंड noun जिसका एक word male, female, boy, girl, man, woman, ऐसा एक वर्ड उसमें अटैच हो। इसका जब भी कभी सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो, इसका जब भी कभी सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो आप इसमें सिर्फ एक बात का ध्यान दीजिएगा। यदि इसमें ये जो मेल फीमेल वाला वर्ड इंक्लूड है, इस मेल या फीमेल वाले वर्ड का यूज़ रेस्पेक्टिवली मेल या फीमेल के लिए होता है, रेस्पेक्टिवली मेल या फीमेल के लिए होता है। जैसे मैन सर्वेंट का प्रयोग मैन के लिए हो सकता है। जैसे मान लीजिए हम मैन सर्वेंट हों, ठीक है, तो मैन सर्वेंट वर्ड का यूज़ मैन के लिए हो रहा है ना, या होता है, तो यदि होता है तो इनका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इनके दोनों ही वर्ड का हम लोग सिंगुलर से प्लूरल बनाकर इस पूरे के पूरे कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम पेन का कलर थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं और चेंज करके आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। आप यहाँ पे फिर से ध्यान दीजिए, ये देखिए मैन का क्या बना प्लूरल मेन, और इस सर्वेंट का क्या बना सर्वेंट्स। तो दोनों ही वर्ड का सिंगुलर से प्लूरल बनाकर हम लोग इनका इस पूरे कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ देखिए मैन ईटर, हम लोग मैन हैं, ठीक है, बॉय हैं, मेल हैं, तो यहाँ पे देखिए ये भी एक कंपाउंड noun है जिसका एक वर्ड मेल या फीमेल से बिलोंग करता है, ठीक है, जेंडर को इंडिकेट करता है। अब जरा ध्यान दीजिए, मैन को मारकर क्या मैन खाता है? आप में से कुछ लोग यदि नॉन वेजिटेरियन हैं भी, मांसाहारी हैं भी, तो आप मटन खा सकते हैं, मछली खा सकते हैं, चिकन खा सकते हैं। आदमी को तो मार के हम लोग खाते नहीं, ठीक है। तो इस मैन ईटर, ये जो कंपाउंड noun है, इसका यूज रेस्पेक्टिवली मैन के लिए नहीं होता, इस वर्ड का यूज चूंकि मैन के लिए नहीं होता, इसलिए ऐसे किसी भी कंपाउंड noun का आपको सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इसमें मैन या वुमेन जो भी मेल या फीमेल वाला जो भी वर्ड इंक्लूड होगा वो जैसा रहेगा वैसे ही लिखा जाएगा, इसको हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही लिखा जाएगा। इस मैन या वुमेन यानी कि जो मेल या फीमेल इंडिकेटिंग वर्ड होता है इसको छोड़कर इसके अलावा जो वर्ड गिवन होते हैं सिर्फ और सिर्फ उसका सिंगुलर से प्लूरल बनाकर हम लोग इस पूरे के पूरे कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, तो ये मैन ईटर का क्या हो जाएगा, मैन ईटर्स, और सिमिलरली वोमैन हेटर का बन जाएगा वोमैन हेटर्स, वोमेन मत बना देना भाई, ठीक है। चलो हम इसका लिख ही देते हैं वोमैन हेटर्स। ठीक है, अब ये देखिए ये, ये वोमैन यहाँ पे सिंगुलर था और यहाँ भी सिंगुलर है, ये मैन यहाँ सिंगुलर था और मैन यहाँ भी सिंगुलर है। प्लूरल किसका बना, तो प्लूरल हम लोग सिर्फ इस वाले पार्ट का बनाकर इस पूरे के पूरे कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल हम लोगों ने बना दिया। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब एक और कॉन्सेप्ट हम लोग समझ लें ताकि कुछ क्वेश्चन हम लोग आज यहाँ पे बना सकें। अगला अभी जो हम लोग पढ़ रहे थे ये फादर इन लॉ, इस तरीके का वर्ड, यानी ऐसे कंपाउंड noun जिनमें हाइफन का यूज किया जाता है, यानी हाइफनेटेड कॉमन noun की हम बात कर रहे थे। इनका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो, क्या बनाना हो, इनका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इनमें ये जो प्रेपोजिशन लगा होता है, इस प्रेपोजिशन के पहले जो वर्ड अवेलेबल होता है इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाकर इस पूरे के पूरे कंपाउंड noun का हम लोग सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। तो सबसे पहले ये कैसा है, तो ये है सिंगुलर, ये कैसा है, ये है सिंगुलर। ठीक है, अब इसका यदि प्लूरल बनाना हो तो प्लूरल आपके एग्जाम में जो गिवन होता है हम उसकी चर्चा करते हैं। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन में आपको दिखाई देगा ये तरीका क्या है, रॉन्ग है। इसी का करेक्ट फॉर्मेट क्या है, तो करेक्ट फॉर्मेट है फादर्स इन लॉ। ये फॉर्मेट कैसा है, तो ये करेक्ट है। ठीक है, ये कैसा है, तो ये फॉर्मेट हमारा करेक्ट है। यही आपको एग्जाम में यूज करना होगा एज अ प्लूरल। हाँ, एक बात का आप ध्यान रखें, यदि इसमें एपोस्ट्रोफी एस लगाना हो, क्या लगाना हो, एपोस्ट्रोफी एस लगाना हो, तो सबसे पहले फिर हम यहाँ पे आपको रिवाइज करवाते हैं कि ऐसे कंपाउंड noun का यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो प्रेपोजिशन के लेफ्ट वाले वर्ड में, प्रेपोजिशन के लेफ्ट वाले वर्ड में, प्रेपोजिशन के पहले वाले वर्ड में एस ई एस ऐड करते हैं। और यदि इनका पॉसेसिव केस बनाना हो, क्या बनाना हो, पॉसेसिव केस बनाना हो, ठीक है, पॉसेसिव केस यदि इनका बनाना हो, इनमें एपोस्ट्रोफी एस ऐड करना हो, तो प्रेपोजिशन के राइट वाले वर्ड में, प्रेपोजिशन के दाएँ साइड में जो वर्ड लिखा होता है, प्रेपोजिशन के बाद जो वर्ड लिखा होता है उसमें हम लोग एपोस्ट्रोफी एस का यूज करते हैं। That is इनका पॉसेसिव केस ऐसे बनता है, फादर्स, फादर इन लॉज। ये फादर इन लॉ, ये जो सिंगुलर वाला था इसका ये पॉसेसिव है, ठीक है, जबकि और ये ग्रामेटिकली करेक्ट। आपके एग्जाम में जब पॉसेसिव केस देगा इसका तो इस तरीके से देगा, फादर्स इन लॉ, और ये जो मेथड है ये कैसा है, ये रॉन्ग है, ठीक है। तो आइए इसका कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते चले। अब यहाँ देखिए आपके सामने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन गिवन है और फटाफट इन सारे क्वेश्चन का आप आंसर करने का प्रयास करें। तो आइए आशा करते हैं अब तक आपने इसको खुद से एक बार ज़रूर से सॉल्व कर लिया होगा। अब आइए हम लोग फटाफट इसको सॉल्व करते चले। ये देखिए ये सीव्स, तो सीव का प्लूरल ऐसे नहीं बनेगा बल्कि सीव का प्लूरल कैसे बनेगा, वी ई एस लगाकर, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में देखिए ये चीफ मिनिस्टर्स सही है, इसके साथ वर्ब भी है प्लूरल, तो ये पार्ट हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या बनेगा, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बनेगा no error. Next question number three में चले, ये देखिए पुलिस मैन, तो पुलिस मैन के साथ आर नहीं, और अगर आर है तो फिर हम लोग क्या करेंगे, चूंकि यहाँ पांच पुलिस वालों की चर्चा है तो हमने आपको अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया था पुलिस वर्ड से पुलिस डिपार्टमेंट में काम करने वाले समस्त लोगों का बोध होता है, इसलिए पुलिस हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल और वर्ब भी लेता है हमेशा प्लूरल। हाँ, यदि कुछ पुलिस वाले लोगों का या पुलिस विभाग में काम करने वाले कुछ लोगों की चर्चा करनी हो, कुछ पुलिस कर्मचारियों की चर्चा करनी हो, पुलिस, कुछ पुलिस कर्मियों की चर्चा करनी हो, तो उस केस में उसका सिंगुलर बनता है पुलिस मैन, पुलिस मैन, और उसका प्लूरल क्या बनता है, पुलिस मैन, ठीक है। जबकि पुलिस का कोई सिंगुलर नहीं होता, पुलिस का कोई प्लूरल नहीं होता। पुलिस मैन से पुलिस डिपार्टमेंट में काम करने वाले एक कर्मी की, एक कर्मचारी की आ, आ, सेंस एक्सप्रेस होता है, और पुलिस मेन वार्ड से पुलिस विभाग में काम करने वाले या पुलिस एक से ज़्यादा की संख्या में हो, इसकी संबोधन होती है, इसकी चर्चा की जाती है। तो यहाँ पुलिस मैन की जगह हमें क्या यूज़ करना होगा, हमें यूज़ करना होगा पुलिस मैन, ठीक है। बोर्ड को क्लियर करते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगला है I saw only five police. अब देखिए ये फाइव है और ये पुलिस है, तो फाइव पुलिस होगा ही नहीं, और यदि यहाँ पे संख्या लगा हो तो फाइव पुलिस की जगह हमें क्या यूज़ करना होगा, तो यहाँ पे हमें यूज़ करना होगा पुलिस मेन। क्या यूज़ करना होगा? पुलिस मेन, पुलिस मेन, हमें ये वर्ड यूज़ करना होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं और फाइव में देखिए हम लोग यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, कप्स फुल। और अभी अभी हमने आपको बताया कि कप्स फुल नहीं होता है, ये जो कप फुल होता है इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इसका ऐड करते हैं इनके आखिर में। तो इस क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी, ये बनेगा हमारा आंसर। तो आंसर करेक्ट क्या होगा, कप्स फुल की जगह इसकी जगह हमें क्या लिखना होगा, इसकी जगह हमें लिखना होगा कप फुल्स। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। इसके आगे की चीज़ों को हम लोग अगले क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.